दोस्तों, आपने YouTube पे कई सारे ऐसे वीडियो देखे होंगे जिसमें आपको बताया जाता है कि किस तरह से आप आईसीआईसीआई बैंक में ज़ीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट खुलवा सकते हैं। लेकिन असल में दोस्तों वो ज़ीरो बैलेंस अकाउंट नहीं होता है, ये आप भी जानते हैं। लेकिन दोस्तों फाइनली आईसीआईसीआई ने zero balance saving account launch कर दिया है। अब आप बड़े ही आसानी से आईसीआईसीआई बैंक में ज़ीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट खुलवा सकते हैं। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं कि किस तरह से ये आप जीरो बैलेंस अकाउंट खुलवाएंगे। और दोस्तों सबसे बड़ी बात इसमें ये है कि आप इस अकाउंट को खुलवाएंगे तो इसमें आपको ना ही डेबिट कार्ड की कोई फ़ी देनी है और ना ही आपको यहाँ पे कोई चेकबुक की फ़ी देनी है। दोस्तों आईसीआईसीआई बैंक ने इंस्टा माइन अकाउंट लॉन्च कर दिया है जो कि बिल्कुल जीरो बैलेंस अकाउंट है। अभी आप मेरे स्क्रीन पे देख सकते हो, ये अकाउंट आपके सामने दिख जाएगा। आप यहाँ पे ऊपर पढ़ सकते हो an instant no balance commitment. यहाँ पे गाइस आपको यहाँ पे अप्लाई नाउ पे क्लिक करना है अकाउंट खुलवाने के लिए। लेकिन गाइस सबसे पहले यहाँ पे मैं आपको ये भरोसा दिला दूं कि ये जीरो बैलेंस अकाउंट है। नीचे आपको नो मोर पे क्लिक करना है। आप नो मोर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो इंस्टा माइन अकाउंट, और ये जो दोस्तों अकाउंट है बिल्कुल यहाँ पे आप जीरो बैलेंस अकाउंट है। इसमें आपको कोई भी बैलेंस मेंटेन नहीं करना है और नॉर्मल सेविंग अकाउंट्स की तरह इसमें आपको सारे फीचर्स मिल जाएंगे। और दोस्तों ये जो अकाउंट है आप 18 वर्ष से लेके अगर 35 वर्ष का आपका एज है तो आप ये अकाउंट को बड़े ही आसानी से खुलवा सकते हैं। तो गाइस अकाउंट खोलने के लिए मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक दिया गया होगा। आप जैसे ही उस लिंक पे क्लिक करेंगे आप डायरेक्टली आईसीआईसीआई बैंक के इंस्टामाइन अकाउंट ओपनिंग पोर्टल पे आ जाएंगे। यहाँ पे आपको नीचे अप्लाई नाउ का एक ऑप्शन मिलता है, आपको अप्लाई नाउ पे क्लिक कर देना है। आप जैसे ही अप्लाई नाउ पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको अपनी मोबाइल नंबर फिल करना है। बता दें कि यहाँ पे आपको बैंक के साथ जो भी मोबाइल नंबर आपको लिंक करानी है वो मोबाइल नंबर यहाँ पे आपको इंटर करनी है। नीचे आपको अपनी ईमेल आईडी फिल करनी है। बैंक की तरफ से जो भी स्टेटमेंट जो भी नोटिफिकेशन होगी आपको इसी ईमेल आईडी पे मिलेगी। तो यहाँ पे मुझे जो मोबाइल नंबर बैंक के साथ लिंक करानी है, जो ईमेल आईडी बैंक के साथ लिंक करानी है वो यहाँ पे मैं इंटर कर देता हूँ। गाइज मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी फिल करने के बाद नीचे आपको अपनी परमानेंट अकाउंट नंबर अर्थात यहाँ पे आपको अपनी पिन नंबर इंटर करनी होगी। तो यहाँ पे मैं अपना पिन नंबर इंटर कर देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे मैंने अपनी पिन नंबर इंटर कर ली है। पिन नंबर इंटर करने के बाद नीचे आपको एक कंटिन्यू का बटन मिलता है, आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। आप जैसे ही कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपने जो मोबाइल नंबर डाला था उस पे आईसीआईसीआई बैंक की तरफ से एक ओटीपी भेज दिया जाएगा। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो कि यहाँ पे मेरा जो पिन नंबर है वो वेरीफाई हो चुका है। अब आपको अपनी मोबाइल नंबर की जो ओटीपी है 6 डिजिट की वो आपको यहाँ पे इंटर करनी होगी। तो यहाँ पे मुझे ओटीपी मिल चुका है। सिंपली इस ओटीपी को मैं इस बॉक्स में फिल कर देता हूँ। ओटीपी फिल करने के बाद नीचे आपको कंटिन्यू का एक ऑप्शन मिलता है, आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। आप जैसे ही कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे आपका जो मोबाइल नंबर है आईसीआईसीआई बैंक के साथ वेरीफाई हो रहा है। तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा वेट कर लेना होगा। तो दोस्तों आप जैसे ही अपना मोबाइल नंबर वेरीफाई कर लेते हैं अब आपके सामने आधार कार्ड का एक ऑप्शन आ जाता है। यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि ये प्रोसेसिंग में थोड़ा सा टाइमिंग लगता है। आप जैसे ही ओटीपी डालते हैं तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है।
आपको उसको क्लोज नहीं करना है क्योंकि यहाँ पे थोड़ा बैंक का सर्वर यहाँ पे स्लो चल रहा है, इसके कारण आपका थोड़ा सा टाइम लग सकता है। हमने यहाँ पे एक मिनट तक इंतजार किया है तो हमारे सामने ये आधार कार्ड का पोर्टल आया है। अब आपको इसमें अपनी जो 12 डिजिट की आधार नंबर है वो आपको इंटर करना है। तो यहाँ पे मैं अपना आधार नंबर इंटर कर देता हूँ। आधार नंबर इंटर करने के बाद नीचे आपको एक प्रोसीड का बटन मिलता है, सिंपली आपको प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। आप जैसे ही प्रोसीड पे क्लिक करेंगे, अब आपके आधार कार्ड से जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर आधार कार्ड की तरफ से आपको एक 6 डिजिट का ओटीपी देखने को मिल जाती है। सिंपली आपको आधार ओटीपी इस बॉक्स में फिल करनी है। तो यहाँ पे हमें ओटीपी मिल चुका है, हम इस बॉक्स में ओटीपी फिल कर देते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हो कि यहाँ पे मैंने ओटीपी फिल कर दिया है। अब आपको नीचे कंटिन्यू का एक ऑप्शन मिलता है, सिंपली आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। जैसे ही कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे आपकी जो डिटेल्स है चेक किया जा रहा है, तो यहाँ पे हम वेट कर लेते हैं। अब आप देख सकते हो आपके सामने एक नया इंटरफेस देखने को मिलता है। सबसे ऊपर यहाँ पे आपको मैरिटल स्टेटस का एक ऑप्शन मिलता है। दोस्तों अगर आप सिंगल हैं, आपकी शादी नहीं हुई है, तो यहाँ पे आप सिंगल को सिलेक्ट करेंगे और अगर आप मैरिड हैं तो यहाँ पे आप मैरिड को सिलेक्ट करेंगे। नीचे आपको एक ऑक्यूपेशंस का ऑप्शन मिल रहा है, यहाँ पे आपको बताना है कि आप क्या करते हैं, प्रोफेशनल हैं, सेल्फ एम्प्लॉयड है, सैलरीड हैं या आप डिपेंडेंट हैं। दोस्तों अगर आप स्टूडेंट हैं, खासकर मैं ये स्टूडेंट लोगों के लिए बना रहा हूँ, तो अगर आप स्टूडेंट हैं तो यहाँ पे आप डिपेंडेंट का एक ऑप्शन मिलता है, आप इस पर क्लिक कर देंगे। डिपेंडेंट पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे आपके पास तीन ऑप्शंस आ जाते हैं। सबसे पहला जो ऑप्शन है वो है हाउस वाइफ, दूसरा रिटायर्ड एंड तीसरा स्टूडेंट। तो दोस्तों यहाँ पे आप स्टूडेंट सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पे जो मैं ये लेडीज का अकाउंट खोल रहा हूँ, इनका शादी हो चुका है, तो हम इसको हाउस वाइफ सेलेक्ट करते हैं। उसके बाद गाइस नीचे आपको सोर्स ऑफ इनकम का एक ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे आपको बताना है कि आप जो पैसा कमाते हैं वो पैसा कहाँ से आता है। सबसे नीचे आपको business income, funds from family, pension, agriculture और भी बहुत सारे ऐसे ऑप्शंस मिलते हैं। तो गाइज यहाँ पे हम फंड्स फ्रॉम फैमिली को सेलेक्ट करते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको अपनी एजुकेशन क्वालिफिकेशन बतानी है कि आप यहाँ पे कहाँ तक पढ़े हैं। यहाँ पे आपके पास तीन ऑप्शंस मिलते हैं, post graduation, graduation and under graduation. तो यहाँ पे सिंपली ये अंडर ग्रेजुएशन इनका एजुकेशन है, तो हम अंडर ग्रेजुएशन को सिलेक्ट करते हैं। उसके बाद गाइज यहाँ पे आपको इनकम रेंज बतानी है। इनकम रेंज में आप देख सकते हो up to five lakhs, five lakhs to ten lakhs. यहाँ पे दोस्तों काफ़ी ऐसे इनकम रेंज है, तो यहाँ पे आपकी जितनी इनकम रेंज है आप उसको सिलेक्ट कर सकते हैं। गाइज नीचे एक नील का ऑप्शन है, अगर आपका इनकम नहीं है तो आप नील को सेलेक्ट कर लेंगे। तो गाइज यहाँ पे हम नील को सेलेक्ट कर लेते हैं। ये जो डिटेल्स आप देख सकते हो मैंने आपको सारी डिटेल्स बता दिया है। अब आपको नीचे कंटिन्यू का एक बटन मिलता है, आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। आप जो कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे अब आपके सामने एक नया इंटरफेस आएगा। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो केवाईसी डॉक्यूमेंट टाइप और यहाँ पे आपकी जो आधार कार्ड की नंबर है वो आपको देखने को मिल जाती है। अब नीचे आपको अपने डेबिट कार्ड पे जो नेम को प्रिंट करवानी है वो नेम आपको यहाँ पे देखने को मिलती है और नीचे आपको चूज योर नॉमिनी का एक ऑप्शन मिलता है। गाइज अगर आप अपने अकाउंट में नॉमिनी को ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको नॉमिनी का नाम लिखना है, नॉमिनी का डेट ऑफ बर्थ लिखना है और यहाँ पे आपको नॉमिनी का फादर्स और मदर्स नेम का नेम लिखना है। लेकिन गाइज अगर आप इस अकाउंट में नॉमिनी को ऐड नहीं करना चाहते हैं तो ऊपर आपको एक बॉक्स मिलता है I don't want to option for nominee right now, आप इस पर क्लिक कर सकते हैं। गाइज अगर आप चाहें तो अकाउंट खोलने के बाद भी आप नॉमिनी को ऐड कर सकते हैं। तो गाइज यहाँ पे हम simply I don't want option to nominee पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे आपको no I want continue without nomination पे आपको क्लिक करनी है। अब आपको नीचे स्पाउस नेम का एक ऑप्शन मिल रहा है। दोस्तों यहाँ पे मैं स्पाउस नेम का नेम इंटर कर देता हूँ। जो लेडीज होंगी वो अपने पति का नाम यहाँ कर देनी है। उसके नीचे आपको अपनी फादर्स नेम डालनी है और उसके नीचे आपको अपनी मदर्स नेम इंटर करनी है। तो ये जो डिटेल्स है मैं यहाँ पे इंटर कर देता हूँ। सारे डिटेल्स इंटर करने के बाद नीचे आपको कंटिन्यू का एक बटन मिलता है, आपको सिंपली कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे हम कंटिन्यू पे क्लिक कर देते हैं। आप जैसे ही कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको थोड़ा सा वेट करना है। अब गाइज यहाँ पे आपकी जो एड्रेस आपको देखने को मिलती है, सिंपली इसने आधार कार्ड से आपकी एड्रेस डिटेक्ट कर लिया है। यहाँ पे आपका पिन कोड आपको देखने को मिलता है। नीचे दोस्तों यहाँ पे आपको अपनी स्टेट चूज करनी है। यहाँ पे हम अपना स्टेट चूज कर लेते हैं। स्टेट चूज करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको सिटी का एक ऑप्शन मिलता है, तो यहाँ पे आपको अपनी सिटी चूज करनी है। सिटी दोस्तों यहाँ पे आपको इंटर करनी है अपने से, तो यहाँ पे मैं अपनी सिटी का नाम इंटर कर देता हूँ। सिटी चूज करने के बाद नीचे आपको प्लेस सिटी ऑफ बर्थ का एक ऑप्शन मिलता है, तो यहाँ पे आपको बतानी है कि आपकी जन्म किस सिटी में हुई है। तो यहाँ पे हम सिंपली प्लेस ऑफ बर्थ का यहाँ पे मैंने इंटर कर दिया है। प्लेस ऑफ बर्थ इंटर करने के बाद नीचे आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे आपको आई कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस है जिसको आपको यहाँ पे यस पे क्लिक कर देनी है। दोस्तों उसके नीचे यहाँ पे आप देख सकते हो is communication address same as permanent address. तो गाइज अगर आप जो यहाँ पे कम्युनिकेशन आप एड्रेस है और परमानेंट एड्रेस आपकी दोनों सेम है तो यहाँ पे आप यस पे क्लिक कर सकते हो। मान लीजिए दोस्तों अगर आपकी परमानेंट एड्रेस कोई दूसरी है और अभी आप रहते किसी दूसरे एड्रेस पे, तो यहाँ पे आप नो पे क्लिक करके अपनी कम्युनिकेशन एड्रेस फिल कर सकते हो। दोस्तों आप यहाँ पे जो कम्युनिकेशन एड्रेस फिल करेंगे उसी पे बैंक आपको जो भी डेबिट कार्ड, चेकबुक, जितनी भी सारी फैसिलिटी है आपको बैंक उसी एड्रेस पे आपको भेजेगी। तो दोस्तों यहाँ पे जो मेरा कम्युनिकेशन एड्रेस और परमानेंट एड्रेस दोनों सेम है, तो हम सिंपली यस पे क्लिक करते हैं। यस पे क्लिक करने के बाद नीचे आपको एक कंटिन्यू का बटन मिलता है, सिंपली आपको कंटिन्यू के बटन पे क्लिक कर देना है। आप जैसे ही कंटिन्यू के बटन पे क्लिक करेंगे अब आपके सामने एक नया इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो सिंपली यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो आपने जितनी सारी डिटेल्स यहाँ पे इंटर की है, सबसे ऊपर आपको आपकी एप्लीकेशन नंबर देखने को मिल जाती है, नीचे आपकी नाम, जेंडर, डेट ऑफ बर्थ, जितने सारे आप यहाँ पे डिटेल्स इंटर किए हैं सब कुछ आपको देखने को मिल जाता है। दोस्तों नीचे आपको एक कंटिन्यू का ऑप्शन मिलता है, आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। आप जैसे ही कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे अब इनकी कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस आपको देखने को मिलती है। सिंपली दोस्तों आपको नीचे जानी है और यहाँ पे आपको इनकी टर्म्स एंड कंडीशंस को एक्सेप्ट कर लेनी है। और दोस्तों नीचे आपको एक कंटिन्यू का बटन है, आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। आप जैसे ही कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे अब आपके सामने एक नया इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पे हम लास्ट स्टेप में पहुंच चुके हैं। यहाँ पे आपको जो मोबाइल नंबर आपने इंटर किया था, आप जो बैंक में अपना मोबाइल नंबर दिए थे, उस मोबाइल नंबर पे यहाँ पे आपको दोबारा से एक ओटीपी भेज दिया जाता है। तो सिंपली दोस्तों उस ओटीपी को आपको इस बॉक्स में इंटर करना है। तो यहाँ पे दोस्तों मुझे ओटीपी मिल चुका है, मैं इस ओटीपी को इस बॉक्स में इंटर कर देता हूँ।
तो जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने ओटीपी इंटर कर दिया है। अब आपको नीचे कंटिन्यू का एक बटन मिलता है, आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। आप जैसे ही कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे अब आपके सामने यहाँ पे फंड योर अकाउंट का ऑप्शन आ रहा है। यहाँ पे आप मिनिमम 2000 से लेके 50,000 के बीच में अपने अकाउंट में फंड कर सकते हो। तो दोस्तों अगर आप अपने अकाउंट में फंड करना चाहते हो, पैसा जमा करना चाहते हो तो आप यहाँ से पैसे जमा कर सकते हो। अगर आप अपने अकाउंट में पैसे नहीं जमा करना चाहते हैं तो नीचे आपको स्किप का एक ऑप्शन मिलता है, आप सिंपली स्किप पे क्लिक कर देंगे। आप जैसे ही स्किप पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपकी प्रोसेसिंग होती है, आपकी थोड़ा सा वेट कर लेना है। आप जैसे ही वेट करेंगे यहाँ पे आपको एक कंग्रेचुलेसन का मैसेज आता है। सबसे ऊपर यहाँ पे आपको अपनी अकाउंट नंबर देखने को मिलती है, नीचे आपको आपकी ब्रांच नेम देखने को मिलती है। और दोस्तों यहाँ पे आपको अगर कंप्लीट केवाईसी करानी है तो आप ब्रांच में नहीं बल्कि घर बैठे ही इसकी कंप्लीट केवाईसी करेंगे। यहाँ पे आप देखते हो कंप्लीट योर वीडियो केवाईसी इमीडिएटली। दोस्तों यहाँ पे आप क्लिक करेंगे और स्टार्ट वीडियो केवाईसी पे क्लिक करके यहाँ पे आप अपनी अकाउंट की वीडियो केवाईसी भी कंप्लीट कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों वीडियो केवाईसी के ऊपर मैं अगले बार वीडियो बनाऊंगा। और नीचे आपको एक एप्लीकेशन फॉर्म का ऑप्शन मिल रहा है, आप इस पर क्लिक करके अपनी एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद गाइज यहाँ पे आप देख सकते हो आपको इंटरनेट बैंकिंग की भी आईडी मिल जाती है। यहाँ पे अगर आपको अपनी इंटरनेट बैंकिंग आईडी की पासवर्ड चाहिए तो यहाँ पे आपको जनरेट नाउ पे क्लिक करनी है और यहाँ पे आपकी इंटरनेट बैंकिंग की पासवर्ड आपको जनरेट कर दी जाएगी। यहाँ पे दोस्तों आप जैसे ही जनरेट नाउ पे क्लिक करेंगे ये अब आपको इंटरनेट बैंकिंग की यहाँ पे आपको जनरेट पासवर्ड का एक ऑप्शन मिलता है। यहाँ पे आप क्लिक here to proceed पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप बड़े ही आसानी से अपनी इंटरनेट बैंकिंग की पासवर्ड जनरेट कर लेंगे। दोस्तों ये जो ऑप्शन है मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा कि किस तरह से आप इसकी इंटरनेट बैंकिंग की पासवर्ड जनरेट कर सकते हो, कैसे इसकी इंटरनेट बैंकिंग की आईडी बनवा सकते हो, कैसे इसकी वीडियो केवाईसी कर सकते हो, इसकी जो डेबिट कार्ड है वो आपको वर्चुअल डेबिट कार्ड कहाँ देखने को मिलेगी, इसके ऊपर मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो से आपकी काफ़ी हेल्प हो पाई होगी। अगर आपने अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पे आप सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों ये जो आपको वीडियो है बिल्कुल सटीक वीडियो है और दोस्तों यहाँ पे ये बिल्कुल जीरो बैलेंस अकाउंट है, ये प्रूफ्ड के साथ ये मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ। तो दोस्तों चलिए इस वीडियो को हम यहीं पे खत्म करते हैं, मिलते हैं अगले किसी इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।